हेलो फ्रेंड्स, welcome, स्वागत है आपका अपने इस चैनल IGNOU GUIDANCE में। मैं आरती। आज का वीडियो जो है ना ये ले लेते हैं AHE-01 का, ठीक है। और इसमें ब्लॉक 1 चल रहा है और ब्लॉक 1 में unit-2 है। यूनिट 1 कंप्लीट हो चुकी है, यदि आपने वॉच नहीं किया तो वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। जलवायु एवं संसाधन, अब इसको देख लेते हैं, इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है। वैसे इंपॉर्टेंट इसमें सभी चीजें हैं, इसमें से एक दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है। पीडीएफ थोड़ी सी डल है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम मुझे भी जाएगी आपको पढ़ाने में, लेकिन फिर भी चलिए देख लेते हैं। चलिए स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन उसके पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि नहीं किया है तो, ठीक है ना। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। तो सबसे पहले ले लेते हैं जलवायु के भूमंडलीय प्रतिरूप क्या होते हैं, ठीक है ना। तो देखिए, हमें यदि आवास के लिए स्थान चुनने की स्वतंत्रता हो तो प्रायः हम उस स्थान की जलवायु को मुख्य रूप से ध्यान में रखेंगे जो हमारे लिए अच्छी हो, ठीक है ना। क्योंकि आवास चुनने की हमें स्वतंत्रता तो होती नहीं है, जहां से जो बन गया और जहां हम रहते हैं, चाहे वहां का क्लाइमेट कैसे भी हो, हम वहीं पे घर बनाते हैं, ठीक है ना। तो मौसम का आरंभ निम्न चार तत्वों से होता है, ठीक है। तो जलवायु किसी स्थान विशेष के कई वर्षों के औसत मौसम दशाओं को कहते हैं, या आप सिंपल कह सकते हैं कि मौसम की दशाओं को जलवायु कहते हैं, क्लाइमेट्स कहा जाता है, ठीक है ना। क्योंकि जलवायु जो है वो बदलती रहती है, तो मौसम बदलता रहता है, ठीक है। तो जलवायु किसी स्थान विशेष के कई वर्षों के औसत जो मौसम की दशाएं होती है उनको कहते हैं। तो जो मौसम होता है उसका आरंभ जो होता है वो चार मुख्य तत्वों से होता है, यानी मौसम में चार तत्व होते हैं। सबसे पहला सूर्य होता है, यह प्रकाश का मुख्य स्रोत होता है, हमें पता है। वायुमंडल की दशा को इसकी विकिरण ऊर्जा निर्धारित करती है। सूर्य से आने वाली पूरी ऊर्जा को जो है ये अपने पास यहाँ पृथ्वी में नहीं रहने देता, इसे विकिरित करता है, परिवर्तित करता है, ऊपर भेज देता है, वरना हम तो जल जाएंगे, है ना। फिर पृथ्वी दूसरा तत्व हो गया। पृथ्वी अपनी गति से किसी स्थान के तत्कालिक मौसम जलवायु के मुख्य लक्षणों को निर्धारित करती है, ठीक है। तो पृथ्वी की वजह से दिन रात भी होते हैं और मौसम जो बदलता है वो भी पृथ्वी की वजह से होता है, ठीक है। और पृथ्वी के चारों ओर का वायुमंडल जो सौर विकिरण को पृथ्वी के अनुकूल बना देता है, ठीक है ना। और प्राकृतिक भूभाग यानी भूभाग आकृति जो होती है, भूभाग का मतलब जो पृथ्वी पर बहुत सारे जैसे पहाड़ पर्वत है ना, हिमशिखर, रेगिस्तान, झील, नदी, ये सभी चीजें क्या होती है, प्राकृतिक भूभाग कहलाते हैं, ठीक है ना।
तो क्या होता है, ये जलवायु पर अत्यधिक प्रभाव डालते हैं, ठीक है ना। वायुमंडल पर भी अत्यधिक प्रभाव डालते हैं। तो ये मौसम के यहाँ पे चार मुख्य तत्व हो गए, सूर्य, पृथ्वी और यहाँ पे आप कह सकते हैं सौर विकिरण और प्राकृतिक भूभाग। तो यहाँ पर अगर हम सबसे पहले बात कर लें पृथ्वी का, ठीक है ना, कि मौसम की संरचना में महत्वपूर्ण योगदान देती है पृथ्वी। और ये हम अच्छी तरह जानते हैं कि पृथ्वी जो है, सॉरी यहाँ पे डबल हो रहा, पृथ्वी जो है स्थिर नहीं है, यह सूर्य के चारों ओर वार्षिक गति के साथ अपनी धुरी पर जो है ये घूमती रहती है और पूर्व पश्चिम से पूर्व की ओर। तो पृथ्वी को पता है कि पृथ्वी घूमती है, सूर्य का चक्कर लगाती है, ठीक है। आप इस तरह से लिख सकते हैं। इसकी गति जो है वो 1690 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है और 24 घंटे में पश्चिम से पूर्व की ओर घूमकर रात और दिन का निर्धारण करती है। तो जो मैंने कहा रात और दिन का निर्धारण जो होता है वो पृथ्वी के घूर्णन करने से होता है, घूमने से होता है, ठीक है ना। और इसी तरह से हवाओं और सागरीय धाराओं का भी निर्धारण जो है पृथ्वी करती है, जो मौसम का निर्माण करती है। तो पृथ्वी के घूर्णन का जो घूर्णन यानी घूमना जो होता है वो जो होता है सूर्य के चारों ओर घूमते हुए पृथ्वी के अक्षीय परिक्रमण तल पर जो अंश बनाती, जो कोण बनाती है, वो 23 अंश 27 के कोण पर झुका हुआ है, ठीक है ना। और इसलिए भूमध्य रेखा को छोड़कर रात और दिन की लंबाई बदलती रहती है। सिर्फ भूमध्य रेखा ऐसी रेखा होती है जहां पे रात दिन की लंबाई नहीं बदलती है। तो पृथ्वी परिक्रमण करती है, चारों ओर घूमती है, और जब वो परिक्रमण करती है किसका, अपने अक्ष पर परिक्रमण करती है, तो उसी की वजह से अपने अक्ष पर परिक्रमण करने की वजह से रात दिन होते हैं, ठीक है ना। जैसे आप यहाँ समझ सकते हैं कि हमारे दिन गर्मियों में लंबे और जाड़े में छोटे होते हैं। बसंत और शरद ऋतु में रात और दिन की लंबाई बराबर होने लगती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर लगभग एक साल में अर्थात 365 सही 1/4 दिन में एक परिक्रमा पूरी करती है, यानी एक साल में एक परिक्रमा वो पूरी करती है। कौन? पृथ्वी। तो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के परिक्रमण का मार्ग अथवा इसकी कक्षा दीर्घवृत्ताकार है, जिसमें सूर्य दीर्घवृत्त के नाभि पर स्थित है, लेकिन वृत्त के मुकाबले जो कक्षीय उत्केंद्रता के कारण बहुत मामूली सी दूरी है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि रवि यानी सूर्य जो है वो नीचे हो जाता है, नीच में है, और पृथ्वी सूर्य के सबसे पास होती है। और जब रवि उच्च में होता है, ऊंचाई में होता है, तो सूर्य से सबसे दूर रहती है। कौन? पृथ्वी, ठीक है ना। ये आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं। तो इस प्रकार की दोनों स्थितियों की दूरी का अंतर जो होता है 3.4% होता है। तो बस आप इतना इधर मत जाइए, यहाँ तक का जो मैंने आपको समझाया है ना, ठीक है, राइट में इसे वो कर देती हूँ थोड़ा सा, तो आपके समझ में आ जाएगा। अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो बस यहाँ तक जो है आप लिख दीजिए, ठीक है, ओके, यहाँ तक का लिख दीजिए, ठीक है।
अब सूर्य से दूरी बढ़ने के साथ साथ सौर विकिरण की तीव्रता तेजी से घटती जाती है। जैसे जैसे पृथ्वी सूर्य से दूरी होती जाती है तो जो हमें सूर्य से ऊर्जा मिलती है, जो सूर्य से ताप हमें मिलता है, धूप जो मिलती है, उसकी भी तीव्रता यानी तेजी कम होती जाती है। जितना करीब होगी सूर्य के तो हमें ऊष्मा जो है, विकिरण जो है, सूर्य की तपती हुई जो आग है वो बहुत ज्यादा मिलेगी, ठीक है ना। और जब दूर रहेगी तो कम मिलेगी। अर्थात हम कह सकते हैं कि पूरी की गई दूरी व्युत्क्रम वर्ग के रूप में पृथ्वी की सतह पर पहुंचने वाला सौर विकिरण जो होता है उसके औसत मान के 7% परिवर्तित होता है। यानी कि हम आपको अपने लैंग्वेज में समझा देते हैं यहाँ पर कि जब पृथ्वी सूर्य के निकट होती है तो सूर्य की जो विकिरण होती है, सूर्य की जो ऊष्मा होती है, जो जलाती है, धूप जिसे हम बोलते हैं, ठीक है ना, वो हमें क्या मिलती है, ज्यादा मिलती है पास होने पे, दूर रहने पे कम मिलती है। और जब पास होती है, इसीलिए बोलते हैं कि पृथ्वी जो है वो विकिरण करती है ऊष्मा का, यानी कि जो ऊष्मा होती है पृथ्वी, जो सूर्य का धूप होता है उसको वापस कर देती है 7% तक। यदि वो ना वापस करे तो हम यहाँ रह ही नहीं सकते, मनुष्य जीव जंतु रह ही नहीं सकते, वो जल जाए, ठीक है ना। तो ये देखिए, ये ऋतुएं इसीलिए बनती हैं क्योंकि पृथ्वी का निरक्षीय समतल उसके कक्षीय समतल पर इतने कोण पर झुका हुआ है। तो देखिए दक्षिणी ध्रुव हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, ये यहाँ पे आपको सूर्य दिख रहा है, ठीक है। और इसी तरह से ये क्या हो गया, ये देखिएगा, ये पृथ्वी है, ये विषुवत उत्तरी ध्रुव, ठीक है ना। अब ये क्या कर रही है, घूम रही है, तो घूमने का जो क्रम है उसका इस तरह से और विषुवत की तरह एक अंडाकार की तरह है, ठीक है। ये देखिए वृत्ताकार, इस तरह का उसका घूमने का क्रम है, किसका, पृथ्वी का। इसलिए दिन रात होते हैं, ठीक है ना, और दिन छोटे और बड़े रात होती हैं, इसी की वजह से होता है, ठीक है ना। और पृथ्वी को सूर्य से ऊर्जा मिलती है, इसके दो बाह्य कारक होते हैं, पृथ्वी की गति और पृथ्वी को मिलने वाली ऊर्जा, सूर्य की ऊर्जा। वायु आवरण का प्रभाव डालते हैं जो पृथ्वी पर चारों ओर मौजूद है, ठीक है ना। विभिन्न विभिन्न जगहों पर अलग अलग मौसम देखने को मिलता है। मौसम का अर्थ पृथ्वी पर किसी नियत स्थान नियत समय पर वायुमंडल की परिस्थिति से होता है, ठीक है ना। ओके, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं मौसम और जलवायु की प्रकृति कुछ मूल प्रश्नों द्वारा परिभाषित की जाती है। जैसे वायु, अब मौसम और जलवायु में क्या चीजें होती हैं, वायु का तापमान होता है, वायु की आर्द्रता होती है, ह्यूमिडिटी होती है, मेघाच्छादनता होता है, क्लाउडनेस होता है, वर्षण होता है, यानी कि जिसे हम बोलते हैं बाष्पीकरण, ठीक है, वर्षण यानी बाष्पीकरण, वर्षा। तो इस प्रकार इसका प्रकार और मात्रा, इसका अर्थ वायुमंडल से पृथ्वी को सभी प्रकार से मिलने वाली पानी जैसे वर्षा, हिम, ओले आदि से होता है। वायुमंडलीय दाब होता है और हवा की गति होती है जो मौसम और जलवायु की प्रकृति को निर्धारित करते हैं, ठीक है, राइट, ओके। अब यहाँ पे पृथ्वी के बारे में हमने पढ़ लिया। अब हम बहुत बेकार पीडीएफ है, बहुत बेकार है, समझ में इतना नहीं आ रहा है। वायुमंडल के अप्रत्यक्ष प्रभाव क्या होते हैं ये देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है ना। तो जैसा कि हमें पता है कि पृथ्वी विभिन्न स्थानों पर पृथ्वी की जो जलवायु होती है, सूर्य से मिलने वाली जो ऊर्जा होती है, ठीक है, और पृथ्वी की गति के बीच में संबंध होता है, ठीक है, प्रभाव पड़ता है, राइट, ठीक है ना। तो वायुमंडल से आने वाले जो सौर विकिरण होती है उसको पृथ्वी की सतह तक नहीं पहुंचने देता है। वायुमंडल जो आने वाली सौर विकिरण यानी सूर्य की जो किरणें होती हैं वो पृथ्वी की सतह तक नहीं पहुंचने देता है। और वायुमंडल का सबसे ऊपरी परत पर जो कुल ऊर्जा आती है उसका लगभग 16%, ठीक है ना, ऑक्सीजन, जलवाष्प, ओजोन और धूल कणों का अवशोषण कर लिया जाता है, अर्थात सोख लिया जाता है, और इससे हवा अधिक उष्ण हो जाती है और मुख्य रूप से औसत 20% विकिरण को बादलों द्वारा आकाश में वापस कर दिया जाता है, और जबकि 3% विकिरण को अपने अंदर अवशोषित कर लेते हैं। कौन? वायुमंडल। और सौर विकिरण का लगभग 6% वायु अणुओं द्वारा वापस प्रकीर्णन तिरछा कर दिया जाता है, ठीक है। और शेष जो 55% बचता है वो जमीन या महासागरों तक पहुंचता है, सिर्फ आधा पहुंचता है, पूरा पहुंचे तो हम सब जल जाए, ठीक है। ओके, समझ में आया? राइट। चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं थोड़ा सा। ये पृथ्वी की सतह हो गई, मतलब आप डायग्राम से समझ सकते हैं, ये जो है ये पृथ्वी हो गई, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या हो गया, ये आसमान हो गया, वहां से सौर विकिरण सूर्य की ऊष्मा जो आती है 100% आती है नीचे की ओर, ठीक है ना, ये नीचे की ओर आ रही है। अब यहाँ पे क्या होता है कि अपवर्तित सौर विकिरण होता है, यानी कि 6% जो है धूल पानी गैसें आदि बन के ऊपर की ओर लौटा, 16% में धूल पानी गैस बनता है और इससे 6% ऊपर लौटा दी जाती है। इसी तरह से जो है 3% में बादल बनता है, ठीक है ना, और वायुमंडल में जो विकिरित होने वाली गैस होती है वो 20% होती है। फिर 51% जो है पृथ्वी तक, 51% जो पृथ्वी तक पहुंच पाती है, ठीक है ना। तो ये सौर विकिरण का भूमंडलीय वितरण कहलाता है। यदि क्वेश्चन आता है तो आपको यही चीज उसमें समझानी होगी। और दूसरी प्रक्रिया जो सूर्य की ऊर्जा को पृथ्वी पर पहुंचने से नियंत्रित करती है वह वायुमंडल द्वारा ऊर्जा का अवशोषण यानी सोखना कहलाता है। तो वायुमंडल में घुस रहे सौर विकिरण का लगभग 16% वायुमंडल में मौजूद गैसों द्वारा सोख लिया जाता है, ठीक है ना। और जो वायुमंडल को प्रत्यक्ष रूप से गर्म करती है, भाई जब गर्मी कोई सोख लेगा, जिस जगह पे सोखेगा वो चीज गर्म तो होगी, तो वायुमंडल इसीलिए गर्म होता है। और जबकि वायुमंडल का ज्यादातर तापन यानी गर्म होना अप्रत्यक्ष होता है, तो पहले पृथ्वी की सतह गर्म होती है और तब उसका हवा को गर्म, सॉरी तब वह उस हवा को गर्म करती है जो इसके संपर्क में आती है, इसीलिए गर्मी में गर्म होती है। और क्योंकि सूर्य के करीब होती है पृथ्वी और हमें गर्मी ज्यादा मिलती है, और जो हवा इसके संपर्क में आती है तो वो भी गर्म हो जाती है, इसे हम लू चलना बोलते हैं। तो गर्म हवा ऊपर उठती है और जो ठंडी हवा की जगह ले लेती है और वह गर्म होने लगती है, इसलिए कम ऊंचाई पर पृथ्वी की सतह के नजदीक वाला तापमान अधिक गर्म होता है, ठीक है ना, राइट। तो इसे आप समझ गए ना किस तरह से बाष्पीकरण होता है, सौर विकिरण होता है। सौर विकिरण से क्वेश्चन आएगा तो आपको यही लिखना होगा। हम इसमें सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट लेंगे जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है ना।
ओके, और क्या देखें, महासागरीय धाराएं देख लेते हैं। महासागरीय धाराएं क्या कहलाती हैं, पीडीएफ बहुत डल है ना तो समझ में नहीं आ रहा है। देखिए महासागरीय धाराएं महासागर के जल गति विभिन्न प्रकार की होती है। जल गति के मतलब जल के चलने का जो गति होती है, लहरें जो होती हैं, जल गति यानी लहरें जो होती हैं। और जिसमें समुद्र को भी देखा है वह ज्वार भाटा की गति को जरूर जानता होगा। समुद्र में तो ज्वार भाटा आता ही है, और ज्वार भाटा पानी की नियमित गतियां हैं जो चंद्रमा और सूर्य के कर्षण या खिंचाव से होती हैं। तो पानी की एक दूसरी गति भी है जिसे महासागरीय धाराएं कहते हैं, जो महासागरों में होती है, ठीक है ना। और ये पानी की नदियों की तरह है, जो जिस पानी से गुजरती है उसे अधिक गर्म या ठंडी होती है। तो महासागरीय धाराएं दो तरह की होती हैं, एक गर्म होती है, एक ठंडी होती है, ठीक है ना। और जिसमें समुद्र का संचार होता है, समुद्र में धाराओं का संचार वहां के वायुमंडलीय प्रतिरूप स्थलों से प्रभावित होता है, ठीक है। तो महासागरीय धाराओं और नजदीक के जो भू क्षेत्र होते हैं उनके तापमान पर प्रत्यक्ष सीधा प्रभाव पड़ता है महासागरीय धाराओं पर, किसका, वहां के भू क्षेत्र के तापमान का। जैसे गर्म महासागरीय धाराओं की गति ध्रुव की ओर होती है, जैसे उत्तरी आंध्र महासागरीय अटलांटिक अपवाह, ठीक है। यह ब्रिटेन और पश्चिमी यूरोप के कुछ भागों में जाड़े के तापमान उतना कम नहीं होने देता है, ठीक है। और इन क्षेत्रों की पछुआ हवाएं ऊष्मा को जमीन की ओर ले जाती हैं। तो यहाँ पे महासागरीय धाराएं जान लीजिए क्या होती हैं, कितनी तरह की होती है, दो तरह की होती हैं। अब उष्णकटिबंधीय और मध्य अक्षांशों में गर्मी के दौरान ठंडी महासागरीय धाराएं होती हैं। गर्मी के दौरान भी ठंडी महासागरीय धारा होती, क्यों? यह एक ऐसी धारा जिसे वेनेजुएला धारा कहते हैं, ठीक है। दक्षिण पश्चिम के अफ्रीकी तट के निकट महासागर में बहती है और यह उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में तापमान को घटाने में सहायता करती है, ठीक है। और महासागरीय धाराओं का विश्व के विभिन्न भागों की जलवायु पर असर पड़ता है और ऐसा माना जाता है, इसीलिए इसे एल नीनो का नाम सुना होगा, जो एक तूफान होता है, हम लोग कहते हैं सुनामी, एल नीनो आएगा, वह पूर्वी प्रशांत महासागर की धारा है। और ऐसा माना जाता है कि इस धारा ने मौसम को चरम सीमा पर लाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी 1982-83 में। और जब जलवायु ऐसी धाराओं से प्रभावित होती है तब प्राणीजात और वनस्पति जात भी प्रभावित होते हैं और सारे पारितंत्र पर असर डालते हैं। तो ये क्या हो गया, महासागरीय धाराएं, ठीक है। ठंडी धारा महासागरीय गल्फ स्ट्रीम की धारा, लेब्राडोर की जलधारा, ठीक है ना। और एक हमने अभी यहाँ पे वेनेजुएला की जलधारा देखा है, जो ठंडे क्षेत्रों में होते हुए भी गर्म होती है, ठीक है। ओके, अब वेरी इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है आपके लिए, थोड़ा सा ये देख लेते हैं, ठीक है ना, राइट। प्रादेशिक जलवायु क्या कहलाता है, ठीक है ना, ये ओके। तो प्रादेशिक जलवायु को देख लें, प्रादेशिक जलवायु क्या कहलाती है, ठीक है, राइट। तो देखिए जलवायु में ऋतु परिवर्तन होता है, ठीक है ना। और जो जलवायु परिवर्तन होता है एक प्रतिरूप कहलाता है कहाँ का, भूमंडलीय भूमंडलीय प्रतिरूप होता है। और इसका अर्थ, इसका मतलब ये नहीं होता है, ठीक है ना, किसी भी ऋतु के दौरान एक बहुत बड़े क्षेत्र की जलवायु आमतौर पर वही रहती है, ठीक है ना, ये ऐसा जरूरी नहीं है। और अनेक प्रादेशिक कारक जो होते हैं स्थानीय जलवायु को प्रभावित कर सकते हैं। तो किसी स्थान विशेष की जो जलवायु होती है, जो किसी स्थान विशेष में परिवर्तन होता है, ठीक है ना, उसे प्रादेशिक जलवायु हम कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कारक देख लेते हैं कि जो प्रादेशिक जलवायु होती है उसको प्रभावित करने वाले कारक क्या होते हैं। तो इन कारकों में मुख्य कारक जल राशि की उपस्थिति होता है, ठीक है ना। तो हवा के गर्म होने का ज्यादातर कारण पृथ्वी की सतह के गर्म होने से है। हवा गर्म क्यों होती है हम पहले भी बता चुके हैं, क्योंकि पृथ्वी सूर्य के निकट होती है, उष्मा उससे मिलती है तो पृथ्वी गर्म होती है, पृथ्वी गर्म होती है तो पृथ्वी के संपर्क में हवा आती है तो हवा भी गर्म हो जाती है। इसलिए जमीन और पानी के गर्म होने के प्रतिरूप में किसी भी परिवर्तन के कारण ऊपर की हवा के गर्म होने के प्रतिरूप में अंतर आ जाएगा। झील और दूसरी जो जलराशियां होती हैं उनमें भी यही होता है, जो स्थानीय जलवायु को प्रभावित करती हैं और इस प्रकार जमीन के स्वरूप में भी अंतर आ जाता है। मान लीजिए वन की अपेक्षा एक बंजर रेतीला इलाका हवा में कहीं ज्यादा गर्म करता है, उदाहरण के लिए, ठीक है ना। जो वन जो होता है जहाँ पे हरियाली होती है वहां उतनी गर्मी आपको नहीं मिलेगी, बल्कि जो एक रेतीला इलाका है जहाँ पे रेत है वो ज्यादा गर्म होगा। लेकिन अधिकतम अंतर जमीन और पानी के बीच होता है, क्योंकि अगर रेत में भी है वह रेतीला नहीं होता, वहां पानी होता, ठीक है, और जमीन सही होती रेत की जगह, तो वहां पे भी ज्यादा गर्म नहीं होता। तो समुद्र की अपेक्षा जमीन अधिक जल्दी गर्म और अधिक जल्दी ठंडी हो जाती है, ठीक है ना। और उसी जलवायु कटिबंध में जमीन के क्षेत्र जलवायु परिस्थितियां समुद्र की जलवायु परिस्थितियों से भिन्न होती है। कहने का मतलब है कि हम समुद्र की अगर बात करें तो जमीन जो होती है समुद्र की अपेक्षा अगर जल्दी ठंडी हो जाती है तो जो जलवायु कटिबंध होते हैं, उष्ण कटिबंध, जलवायु कटिबंध छह तरह के होते हैं, मालूम है आपको ना, आगे चल के बताएंगे इसे, ठीक है ना। तो जलवायु कटिबंध जो होता है वहां पर जमीन के जो क्षेत्र होते हैं वहां की जो जलवायु होती है वो समुद्र की जलवायु से अलग होती है। और इस कटिबंध की किसी दूसरे स्थान से तुलना की जाए तो उसी अक्षांश पर है, लेकिन जहां समुद्र से हवा नहीं पहुंचती, तो हम कह पाएंगे कि इस कटिबंध की सर्दियां सुहावनी और गर्मियां ठंडी होती हैं, ठीक है, राइट। ये प्रादेशिक जलवायु होती है, ठीक है ना, ओके। और जलवायु में प्रादेशिक अंतर भी जीवों को प्रभावित करता है, ठीक है। उदाहरण के लिए जैसे जैसे हम एक पहाड़ पर चढ़ते हैं हमें पौधे और प्राणियों में धीरे धीरे बदलाव नजर आने लगते हैं, और एक खास ऊंचाई के बाद पौधों और प्राणियों का ना होना भी संभव हो जाता है। हिमालय वगैरह में देखिए क्या है, पेड़ पौधे हैं, कुछ भी नहीं, सिर्फ वहां पे आपको बर्फ मिलेगी, ठीक है ना, राइट, ओके। तो ये हो गया भारत का चित्रण। यहाँ पे चित्रण का मतलब क्या, भारत का नक्शा वगैरह मैप वगैरह यहाँ पे दिया है। आप जलवायु ले लेते हैं क्योंकि भारत की जलवायु आप पढ़ेंगे। तो भारत एक विशाल देश है जिसके भिन्न भिन्न भागों में भिन्न भिन्न प्रकार की जलवायु है। तो जलवायु का अंतर जो है किससे पता चलेगा, तो जलवायु के अंतर के लिए स्थित लोकेशन, ऊंचाई, लेटीट्यूड और एल्टीट्यूड होगा और समुद्र या पर्वतों से दूरी होगा, distance from sea and mountains, और समान उच्चावच होगा, ठीक है ना। तो इतनी चीजें जलवायु के अंतर में निम्नलिखित बातों से निश्चित होती। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जलवायु को यहाँ मानसून जलवायु का नाम दिया गया है, ठीक है ना। भारत में इसे हम मानसून कहते हैं। और दक्षिणी भाग भूमध्य रेखा के निकट होने के कारण हमेशा गर्म होता है, और जबकि उत्तर के कुछ भागों में ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं जिनके कारण सर्दी होती है, और जाड़ों के तापमान हिमांश से नीचे चला जाता है उत्तर में, इसीलिए ना, क्योंकि ये पर्वतीय भाग है, यहाँ पे पेड़ पौधे ज्यादा हैं, इसीलिए सर्दी होती है। और जब ठंड आता है तो इसीलिए ज्यादा ठंड हो जाता है, मतलब शून्य के नीचे चला जाता है। आप देखिए ना, हिमाचल को देखिए, शिमला को देखिए, जम्मू कश्मीर देखिए, तो भारत के अधिकांश भागों में हमें चार तरह की ऋतुएं मिलती हैं, शीत, बसंत, ग्रीष्म और वर्षा ऋतु, ठीक है, राइट। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारे देश में जाड़े का मौसम क्यों आता है, ये देख लेते हैं, यानी ऋतु परिवर्तन जिसे हम बोलते हैं, क्यों ठंड आती है, क्यों गर्मी आती है। तो जब सूर्य दक्षिणी गोलार्ध में चमकता है, यानी दक्षिणी गोलार्ध में होता है, तब पृथ्वी के अक्ष के एक झुकने के कारण उत्तरी गोलार्ध में सूर्य की किरणें कोण कम हो जाता है। सीधी सी बात है, आप समझ सकते हैं कि यदि आप एक रूम में जहाँ पे बल्ब लगा के रखे हैं, आप जहाँ पे बल्ब लगा हुआ है, ट्यूबलाइट लगी है, वहां पे रोशनी आपको कुछ ज्यादा मिलेगी, उसके नीचे आप खड़े होंगे, और कमरे में दूसरी जगह थोड़ा चले जाएंगे तो उतनी रोशनी नहीं मिल पाएगी ट्यूबलाइट या बल्ब के नीचे के अकॉर्डिंग। तो सूर्य क्या है, सूर्य एक बल्ब है और पृथ्वी क्या है, रूम हो गया, ठीक है ना। और जब पृथ्वी सूर्य से दूर होती है, ठीक है ना, अपने अक्ष पर झुक जाती है, तो वहां पे जो सूर्य की किरणें होती हैं वो कम हो जाती हैं, ठीक है, और उन्हें ज्यादा दूरी तक वायुमंडल से गुजरना पड़ता है, इसलिए सूर्य की किरणों का तिरछाव ज्यादा होता है, तो मौसम ठंडा होता है, क्योंकि सूर्य की किरणें पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाती है, पृथ्वी गर्म नहीं हो पाती है। उत्तरी भारत में दक्षिणी भारत की अपेक्षा अधिक सर्दी पड़ती है। तो देश का दक्षिणी भाग प्रायद्वीपीय पठार है, यहाँ पे चट्टाने हैं, पठार हैं, और ये पश्चिम में अरब सागर और पूर्व में बंगाल की खाड़ी से घिरा हुआ है, मतलब ये सागरों से घिरा हुआ है। क्या, दक्षिणी भाग, तथा हिंद महासागर दक्षिण में है। तो समुद्री हवाओं के कारण इन भागों में मौसम सुहावना व उष्ण होता है, यानी न्यूनतम तापमान भी यहाँ पे 20 डिग्री सेल्सियस तक बना रहता है, और दैनिक और न्यूनतम अधिकतम तापमान में बहुत कम परिवर्तन होता है। और जबकि जो उत्तर भारत होता है, उत्तरी भारत में दैनिक और न्यूनतम तापमान में बहुत अधिक परिवर्तन होता है और ये 10 डिग्री सेल्सियस तक आ जाता है और न्यूनतम कभी कभी 2-3 हो जाता है, ठीक है ना। तो ये होता है जलवायु के कारण, ठीक है, ओके। और सुदूर उत्तर पहाड़ी प्रदेश समुद्र से ज्यादा ऊंचाई के होने के कारण अत्यधिक सर्दी के शिकार होते हैं, जहां तापमान शून्य अंश से नीचे चला जाता है और दिन रात के तापमान में भारी परिवर्तन होता है। और पर्वतीय प्रदेशों में मैदानों की ओर बहने वाली ठंडी हवाएं मैदानों के तापमान को और अधिक नीचे ले आती हैं, यानी तापमान जो होता है और नीचे हो जाता है और ठंड ज्यादा पड़ती है।
अब जब सूर्य की किरणें उत्तरी गोलार्ध पर ज्यादा सीधी पड़ती हैं तो क्या होता है, महाद्वीप उष्ण हो जाता है, भारतीय महाद्वीप यानी गर्म हो जाता है, और जिससे बसंत ऋतु के आगमन का आभास होने लगता है। और मई जून आने तक सूर्य बहुत तेजी से चमकने लगता है, जिससे जलाने वाली भीषण गर्मी महसूस होने लगती है। सूर्य का पास होना और दूर होना ही ठंड और गर्म को ले आता है, ठीक है, राइट, ओके। जून के मध्य में मानसून, अगर भारत की जलवायु के बारे में पूछता है तो फिर आपको ये सब चीज लिखना पड़ेगा, ठीक है। जून के मध्य में मानसून शुरू हो जाता है और लगभग सारे देश में 15 जून से बारिश होने लगती है, जिससे उष्मा और गर्म नमी आती है। और देश के अधिकतर भागों में इस समय अधिकतम वर्षा होती है। केवल दक्षिणी भारत का छोटा सा भाग अर्थात पूर्व तटीय भाग जो होते हैं वहां शीतकालीन वर्षा होती है और वर्षा ऋतु के अंत में फिर शीत ऋतु आ जाती है। तो हम पहले बता चुके हैं कि भारत में अधिकतर भागों में ग्रीष्मकालीन वर्षा होती है, गर्मियों में होती है, और बारिश उस समय होती है समुद्र में जमीन की ओर बहने वाली बाष्प भरी जो हवा होती है उन्हें ऊंचे ऊंचे पहाड़ रोक देते हैं, ऊपर जाने से, वायुमंडल में जाने से रोक देते हैं, तो वो ऊपर जाके थोड़ी ऊपर उठ के फिर नीचे की ओर आ जाती है और हवा ठंडी हो जाती है और जल बर्फ की बूंदों में बदल जाती है और क्या होती है, बारिश होती है, ठीक है। तो बारिश कैसे होती है ये यहाँ पे एक्सप्लेन हो गया। ग्रीष्म ऋतु में जब देश का उत्तरी भाग बहुत गर्म हो जाता है तब उस क्षेत्र में वायु दाब बहुत कम हो जाता है, ठीक है। और इसी के साथ दक्षिण पश्चिम क्षेत्र अरब सागर जो है, बंगाल की खाड़ी का जो क्षेत्र है, ये अपेक्षाकृत कम गर्म बने रहते हैं, वहां पे वायु दाब उच्च होता है। तो जो वायु क्षेत्र जितना ज्यादा गर्म होगा वायु दाब उतना वहां पे कम होगा, ठीक है, और जो कम गर्म होंगे वायुदाब उतना उच्च होगा, और यही वायुदाब के उच्च और निम्न क्षेत्र की वजह से मानसूनी पवनें चलती हैं, ठीक है। और ये हवाएं दक्षिण से पश्चिम घाट में पर्वतों और उत्तर पहाड़ियों की श्रृंखलाओं हिमालय द्वारा रोकी जाती है, जिससे वहां पे बारिश होती है, ठीक है। तो बारिश किस तरह से होती है ये भी यहाँ पे पता, और ये तो आप लोग बचपन से भी पढ़ते और देखते आ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे पूरा दिया बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर, तो इसे आप देख लीजिएगा, क्योंकि ये आपका जो यूनिट है बहुत लंबा है, एक एक यूनिट करके दिया, लेकिन बहुत ज्यादा चीजें इसमें दी हुई हैं, ठीक है, ओके। बहुत प्रश्न दे दिया, कृषि दे दिया, अब इसको बताने की जरूरत नहीं है कृषि के बारे में, इसे आप अपने आराम से लिख सकते हैं, ठीक है ना, ओके। सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट लिंक, खनिज संसाधन भी आप लिख सकते हैं, क्या कहाँ पाया जाता है, थोड़ा सा पीडीएफ देख लीजिएगा और सारांश आ गया। तो इस तरह से हमारा जो ये क्या बोलते हैं, इसे क्वेश्चन है कि रबी और खरीफ की फसल सूची बना जो अपने क्षेत्र में बोई जाती है, तो वही चीजें हैं कि रबी और खरीफ की फसलें क्या होती हैं, आपको ये पहले जानना होगा, और आपके यहाँ कौन कौन सी चीजें वो अपने क्षेत्र का, आप जिस भी जगह के रहने वाले हैं वहाँ के अकॉर्डिंग आप करेंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नहीं किया है, ठीक है ना। नेक्स्ट यूनिट का वेट करिएगा। चलिए फिर टेक केयर, बाय।